पितृपक्ष और औरतों को लेकर कई सारी गलतफहमियां और कई अलग अलग भ्रांतियां आज भी लोगों के मन में हैं। अगर आपको नहीं पता तो हम आपको बता दें कि पितृपक्ष का मतलब होता क्या है और साथ ही साथ औरतों का इससे क्या संबंध है। हमारे हिंदू धर्म में हर एक देवी देवता को पूजने और उनसे आशीर्वाद लेने का सही समय बताया गया है, जो कि अलग अलग गणनाओं से बने पंचांग से पता चलता है। ऐसे में हमारे पितरों या ANCESTORS को भी हमारे देवों जैसा ही माना जाता है। पितृपक्ष में हम अपने पितरों की पूजा करते हैं और उनसे आशीर्वाद लेते हैं। साथ ही अगर किसी को पितृदोष लगा है तो उसके उपाय भी इसी समय होते हैं। अगर आप पितृदोष के बारे में और जानना चाहते हैं तो हमारी वीडियो जरूर देखिएगा, इसमें आपको पितृपक्ष की तिथि भी मिल जाएगी और साथ ही साथ आपको इसके उपाय भी। अब चलते हैं आज के वीडियो के मुख्य विषय पर। अगर आपको भी ये लगता है कि औरतें पिंडदान नहीं कर सकती हैं तो हम आपको बता दें कि ये आजकल की गलतफहमी है। हमारे शास्त्रों में कहीं ऐसा नहीं लिखा कि औरतें पिंडदान नहीं कर सकती या उन्हें पिंडदान करना वर्जित है। ऐसे में आप पूछेंगे कि हम ये किस तरीके से कह सकते हैं, तो जी हम नहीं कह रहे, ये तो अलग अलग पुराण जैसे कि स्थल पुराण, मार्कंडेय पुराण और वाल्मीकि रामायण से निकल कर आता है कि भगवान श्री राम के स्वर्गवासी पिता राजा दशरथ का पिंडदान राम नहीं बल्कि उनकी पत्नी देवी सीता ने पहले किया था। अब आप बताएं, देवी सीता ने जब स्वयं श्री राम के पिता का पिंडदान किया था तो औरतों को इसकी मनाही कैसे हो सकती है? मगर इससे पहले कि इस पर हम आगे चर्चा करें, पहले आपको बताते हैं कि ये पूरी की पूरी कथा क्या है। राम जी को 14 वर्ष का वनवास हो चुका था और वो सीता मैया और भाई लक्ष्मण संग वनों में विचर रहे थे। वनों में घूमते घूमते वो गया पहुंचे, जहां अचानक उन्हें पता चला कि उनके पिता राजा दशरथ अब स्वर्गवासी हो चुके हैं। कुछ पुराणों में तो ये भी कहा गया है कि ये खबर उन तक स्वयं रावण ने भेष बदल कर पहुंचाई। अयोध्या में भरत और शत्रुघ्न ने उनका अंतिम संस्कार तो कर दिया, मगर सबसे बड़े और प्रिय बेटे राम को भी तो पिंडदान करना था। ऐसा कहते हैं कि यही वो समय है जब भेष बदलकर आए रावण ने उन्हें कहा, हे राम, आपके महाप्रतापी पिता के लिए तो आपको स्वर्ण मृग की छाला अर्पण करनी चाहिए, तभी उनका पिंडदान हो पाएगा। इसके बाद ही कहते हैं कि राम और लक्ष्मण स्वर्ण मृग का शिकार करने चले गए थे। कथा आगे यूं बढ़ती है कि वो पिंडदान का सामान लेने निकल पड़े और बड़ी देर तक वापस नहीं आए। दोपहर हो आई और देवी सीता उनका घाट किनारे इंतजार करती रही। ऐसे में राजा दशरथ की राख उड़ते उड़ते पानी में सीता को दिखी। उन्हें समझ आ गया कि ये संकेत है और अब देर करना ठीक ना होगा। उन्होंने राम और लक्ष्मण का और इंतजार ना कर खुद ही पिंडदान देने का निश्चय किया। उन्होंने चावल और तिल के पिंड बनाए और पिंडदान की विधि शुरू करी। उन्होंने शुरू करने से पहले फल्गु नदी, गाय, कौवा, तुलसी, वटवृक्ष और ब्राह्मण को अपना साक्षी बनाया।
पिंडदान पूरा करने के बाद उन्हें थोड़ी सांस आई और इतने में राम और लक्ष्मण भी आ गए। राम को उन्होंने बताया कि चिंता की कोई बात नहीं, पिताजी का पिंडदान हो चुका है। मगर जब राम ने उनसे साक्षी के बारे में पूछा तो फल्गु नदी, गाय, तुलसी, कौवा और ब्राह्मण तो मुकर गए, मगर वट वृक्ष ने उनकी बात से सहमति दिखाई और अपना साक्ष्य राम को दिया। इसके बाद सीता ने अपनी बात को झुटलाने के लिए फल्गु नदी, गाय, तुलसी, कौवा और ब्राह्मण इनको श्राप दिया था। क्या था ये श्राप, ये जानने के लिए आप हमारी Dharma Live की वीडियो को जरूर देखिएगा। हमने खास आपके लिए ये वीडियो भी बनाई हुई है। कथा में आगे बढ़ते हैं अब। इसके बाद राम ने सीता और लक्ष्मण के साथ जाकर अपने स्वर्गवासी पिता का पिंडदान पुनपुन नदी में किया था। इसे अब मुक्ति धाम भी कहते हैं। इसी कारण इसे पिंडदान का प्रथम द्वार भी कहा जाता है। तो देखिए, इस वीडियो से आपको समझ तो आ ही गया होगा कि महिलाएं भी पिंडदान कर सकती हैं। हम यही उम्मीद करते हैं कि इससे आपको अगर कोई भी गलतफहमी रही होगी तो हमने उसे आपके लिए थोड़ा सा दूर किया है। और ऐसी ही और जानकारी और वीडियोस के लिए देखते रहिए Dharma Live.